हाँ देखो कॉन्फिडेंस बढ़ाना पड़ेगा, लेकिन कॉन्फिडेंस खुद ही कॉन्फिडेंस को बढ़ाता है और बहुत सारा चीज़ मिल के कॉन्फिडेंस को बढ़ाता है, जैसे कि मैंने बताया अभी तुम्हें, है ना? तो एक एक तरीका तो कॉन्फिडेंस बढ़ाने का यही है कि तुम ज़्यादा लोगों से इंटरेक्ट करो, लेकिन उसके लिए भी कॉन्फिडेंस चाहिए, तुम नए लोग।
हम्म, मतलब कैसे इंटरेक्ट करें? मतलब हम तो वैसे सोचते कि हम नहीं जाए किसी के पास मतलब ऐसे ही रहे।
हाँ तो वही चीज़ तो तुम देखो, मैं तुम्हें बहुत सिंपल एग्जांपल देता हूँ।
मतलब हमको खुद इनिशिएटिव लेना पड़ेगा।
मान लो तुम कोई क्लास में बैठे हो, ठीक है, और तुम्हारे दिमाग में कोई डाउट आया जब टीचर पढ़ा रहा है।
हम्म, हाँ।
मैक्सिमम लोग वो डाउट नहीं पूछते हैं, तुम्हें भी पता होगा, मतलब है क्वेश्चन लेकिन नहीं पूछा, ठीक?
हाँ हाँ।
क्यों नहीं पूछा?
हाँ हाँ।
कि लोग क्या सोचेंगे, ये क्या सोचेगा, वो क्या, अबे लोगों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता तुमसे ऐसे भी, ठीक है? तुम कौन सा यहाँ पे राजा बैठे हुए हो, तुमसे किसी को मतलब नहीं है, ठीक? तो अगर तुमने कुछ गड़बड़ बोला तो भी लोग हाँ ठीक है ठीक है चलो छोड़ो, लेकिन तुमने कुछ अच्छा बोला तो तुम्हारा उससे कॉन्फिडेंस बढ़ता है। तो इन सब सिचुएशन में जहाँ इंसान को डर लगता है, ठीक है, डर लग रहा है कि मैं पूछूँ ना पूछूँ, पूछूँ कि नहीं पूछूँ, तो उसी टाइम पे तुम्हें खड़ा होके पूछना पड़ेगा। अगर तुम ये कर लिए तो फिर तुम्हें समझ में आ जाएगा अरे ये तो इतना भी बड़ा बात नहीं था, मैं फालतू ही डर रहा था, है ना?
हम्म, हम्म,
तो अगर तुम इस सिचुएशन में रहे कि नहीं पूछूँगा नहीं पूछूँगा, तुम ज़िंदगी भर यही सोचते रह गए और वो बढ़ते गया, ठीक है। मान लो तुम पिछले पाँच साल से अपने जितने भी डाउट डाउट है कभी नहीं पूछ रहे हो, ठीक है, तो तुम कितना ज़्यादा अपना डर को बढ़ा रहे हो तुम सोच रहे हो।
हाँ हाँ।
उसके बाद तुमने एक दिन अचानक हाथ उठाया और पूछ लिया, ठीक है, हाथ वाथ कांपा थोड़ा थोड़ा, तुम्हारा आवाज़ भी कांपा, मान लो तुमने गड़बड़ी बोल दिया, लेकिन क्या हो गया, मर गए क्या?
हाँ।
कुछ नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ, क्लास वैसे ही चलता रहा, तुम बैठ गए, तुम्हें थोड़ा बुरा लगा, लेकिन तुम्हें पता चल गया कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। फिर तुमने दोबारा ऐसा ही किया। तो ऐसे करते करते कॉन्फिडेंस बढ़ता है। कैसे बढ़ता है? कि तुम वो चीज़ कर रहे हो जिससे तुम्हें डर लग रहा है। जैसे मान लो तुम्हारा क्लास का टॉपर है, ठीक, तुम्हें डाउट्स पूछना है या फिर तुमने तुम्हें कुछ सीखना है, अब तुम्हें लगा टॉपर तो बहुत ही ज़्यादा एरोगेंट है, मेरे को उसके पास जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, पता नहीं मुझे बताएगा कि नहीं बताएगा।
हाँ।
तुमने बोला चलो छोड़ो, नहीं बताएगा तो ऐसे भी कौन सा मुझे आके वो बता रहा था, मैं बात कर लेता हूँ उससे जाके। तुम गए, बात किए, बात ख़त्म। ये क्या है? एक इंटरेक्शन, ऐसा इंटरेक्शन जो तुम इग्नोर करना चाहते थे या फिर तुम सोच रहे हो चलो छोड़ो क्यों ही फालतू का लोड ले, लेकिन तुमने फिर भी किया तो उससे तुम्हारा कॉन्फिडेंस बढ़ा।
हाँ।
तो बहुत छोटे छोटे चीज़ से तुम्हारा कॉन्फिडेंस बढ़ता है, समझ गए?
हाँ हाँ।
हम्म।
तो शुरुआत तो हमें ही करना पड़ेगा मतलब फोर्स दे के मतलब उस चीज़ को कोशिश करके।
हाँ वही बात है, जहाँ से भी तुम्हें डर लग रहा है ना, जिस चीज़ से भी तुम्हें डर लग रहा है, तुम्हें वो करना है। अब ये तो मैं बोल नहीं रहा कि छत से कूदने में डर लग रहा है तो तुम छत से कूद जाओ, <laughs> लेकिन लेकिन कोई इंटरेक्शन है ना भाई, बात तो लोग करते ही हैं, इंसान है तो कोई भी इंसान अकेले तो रहता नहीं है, इसलिए तुम शहर में रह रहे हो, जंगल में नहीं रह रहे हो, क्योंकि तुम लोगों के साथ रहना चाहते हो, है ना?
वही। हाँ।
तो इसीलिए क्यों रहते हैं, तो हम एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं, एक दूसरे का हेल्प लेते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं, या फिर कुछ क्रिएट करते हैं, या फिर अपना सेफ्टी बनाते हैं, या फिर अपना करेंसी बनाते हैं, या फिर अपना सोसाइटी बनाते हैं।
हम्म हम्म।
तो कम्युनिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, उसे इग्नोर मत करो।
ठीक है? तो मुझे तो नहीं लगता कोई भी ऐसा है जो चाहे फिर भी Introvert रहेगा।
हाँ।
अगर कोई इंसान चाहे तो वो अपने आप को extrovert बना सकता है, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है?
हम्म हम्म, हाँ हाँ।
जैसे तुमने ये भी देखा होगा कि अपने दोस्त से तो तुम मस्त बात करते हो, कोई भी टेंशन नहीं है, आराम से बात किए, बड़बड़ बड़बड़ बोले जा रहे हैं, बात किए जा रहे हैं, लेकिन कोई नया इंसान मिल गया तो बात नहीं कर पाते।
हाँ हाँ।
क्यों? क्योंकि तुम कंफर्टेबल नहीं हो। तुम किससे कंफर्टेबल नहीं हो? तुम नए लोगों से बात करने में कंफर्टेबल नहीं हो, ठीक है? तो वो कंफर्ट कैसे आ जाएगा, कैसे कंफर्टेबल हो जाओगे?
हम्म हम्म,
कोई भी चीज़ को ज़्यादा करोगे तो कंफर्टेबल हो जाओगे। आज मान लो तुम्हें तीन किलोमीटर भागना है, तुम कंफर्टेबल रहोगे? नहीं रहोगे, तुम्हारा हालत ख़राब हो जाएगा। लेकिन अगर तुम तीन महीने तक हर रोज़ तीन किलोमीटर भाग रहे हो तो तुम थोड़े टाइम पे कंफर्टेबल हो जाओगे, फिर तुम बोलोगे नहीं मैं चार किलोमीटर भागूंगा, ठीक है?
हाँ हाँ।
तो वही चीज़ है, जिसमें अनकंफर्टेबल हो वो करो, जिससे डर लग रहा है वो करो।